सरकार को अपना कुछ काम हो तो कोरोना देश से एकदम गायब हो जाता है, चाहे पॉलिटिकल रैलीज हो, विदेश यात्रा हो, कोरोना का कोई खतरा नहीं। कोरोना को रोकने के लिए उन्होंने ये इंतजाम किया, वो इंतजाम किया, ऐसे कर दिया, वैसे कर दिया, लेकिन फिर भी देश में कोरोना नहीं रुक रहा। अब हालत ये आ गई है कि डाटा छुपाने की नौबत आ रही है सरकार के पास। Indian medical association I M A के वाइस प्रेसिडेंट नवजोत दहिया ने Modi ji को सुपर स्प्रेडर कहा है। ये वो लोग हैं जिनका पॉलिटिक्स से बहुत दिनों का अखबार मेरे पास है, चौबीस अप्रैल और पच्चीस अप्रैल दोनों के फ्रंट पेज देखिए। पच्चीस लोग ऑक्सीजन की कमी से दिल्ली में मरे, बीस लोग ऑक्सीजन की कमी से दिल्ली में। तो जर्नलिस्ट अरुण शर्मा ने एक वीडियो शेयर की, कानपुर के एक शमशान घाट की वीडियो है जिसमें चार सौ छिहत्तर डेड बॉडीज का अंतिम संस्कार हो रहा है। दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Gaurav और आप देख रहे हैं Social Talks by Gourav. दो हज़ार इक्कीस में जो सेकंड वेव ने तबाही मचाई, Modi सरकार को ध्यान रखना होगा कि वो तबाही ओमिक्रॉन वेरिएंट ना मचाए। दो हज़ार इक्कीस में आपने ढेर सारी तबाहियां देखी, acute shortage of vaccine, acute shortage of oxygen, लोग इधर से उधर भटकते रहे हॉस्पिटल्स के लिए, बेड्स के लिए, लेकिन सरकार बिजी थी अपने पर्सनल कामों में। वही लापरवाही सरकार इस साल ना करे, ये सरकार को ध्यान रखना होगा। आज मैं दो हज़ार इक्कीस को रिवाइंड करने वाला हूं और, और देखेंगे कि सरकार ने दो हज़ार इक्कीस में क्या किया। तो चलिए शुरू करता हूं मैं आज की इस चर्चा को। आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की एक मीटिंग में Modi ji ने कहा कि हमारे देश ने यानी इंडिया ने कोरोना वायरस पर जीत हासिल कर ली है। सात मार्च को हमारे देश के हेल्थ मिनिस्टर ने इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की एक हेल्थ मीट में ये कहा कि India is in the end game of this pandemic. ये प्रॉपर डायलॉग था हमारे हेल्थ मिनिस्टर का सात मार्च को। अप्रैल की शुरुआत में दिल्ली में तीन हज़ार केसेस पर डे आ रहे थे और इक्कीस अप्रैल आते आते इनमें नौ सौ परसेंट का राइज देखने को मिला। कितना? नौ सौ परसेंट का राइज। और ऐसा ही हाल मुंबई में भी था। देश में कोरोना वायरस के केसेस ने इस तरह बढ़ना शुरू किया कि दिल्ली का हेल्थ केयर सिस्टम और मुंबई का और बाकी स्टेट्स का हेल्थ केयर सिस्टम पूरी तरह तहस नहस हो गया और ना ही देश की सरकार को ये अंदाज़ा था कि इस तरह की घटना भी देश में घट सकती है। देश में हालात इतने खराब हो गए कि लोगों को मरने के लिए छोड़ दिया गया और लोगों को कहा गया कि आप अपने मोबाइल डिवाइस से ऑक्सीजन ढूंढिए, हॉस्पिटल के बेड ढूंढिए, जो भी आप सुविधा हो सकती है वो लीजिए अपने मोबाइल डिवाइस से। आपको भी याद होगा।
अब देश में सिचुएशन इतनी खराब हो गई कि जितने भी सरकार ने हेल्पलाइन नंबर्स दिए थे सब ने काम करना बंद कर दिया और लोग इधर से उधर भटकते रहे ऑक्सीजन के लिए और हॉस्पिटल्स के लिए। फिर शुरू हुई देश में ऑक्सीजन की मारामारी, लोग इधर उधर भटकते रहे ऑक्सीजन के लिए। मुझे आज भी याद है दिल्ली के गंगाराम हॉस्पिटल, काफ़ी मशहूर हॉस्पिटल है, उसमें पच्चीस लोगों की मौत हो गई। किस वजह से? कि उस हॉस्पिटल में ऑक्सीजन नहीं थी। फिर दिल्ली हाई कोर्ट ने फटकार लगाई सरकार को कि ये क्या चल रहा है देश में, इसका जल्द से जल्द समाधान करो। लेकिन सरकार ने इस फैक्ट को भी पार्लियामेंट में क्लियरली मना कर दिया कि ऑक्सीजन शॉर्टेज से तो किसी की देश में मौत हुई ही नहीं है। जहां एक तरफ बड़े शहरों में कोरोना वायरस अपना तांडव मचा रहा था, लोगों की जान ले रहा था, लोग इधर उधर भटक रहे थे ऑक्सीजन के लिए, हेल्प के लिए, वहीं दूसरी तरफ हमारे देश की ruling party Bharatiya Janata party West Bengal में पॉलिटिकल रैलीज कर रही थी, फुल स्केल पॉलिटिकल कैंपेन कर रही थी, रोड शो कर रही थी और देश की जनता मर रही थी। और सबसे बुरा हाल उत्तर प्रदेश में था। गंगा किनारे बिछी हुई लाशें, शमशान घाटों में चालीस चिताएं एक बार जलती हुई, ये चीजें कुछ और ही कहानी बता रही थी। लेकिन फिर भी यू पी के सी एम योगी आदित्यनाथ ने ये वार्निंग दी कि यू पी के बारे में कोई भी मिस इन्फॉर्मेशन नहीं फैलाएगा, लेकिन लोकल जर्नलिस्ट ने सारी पोल पट्टी सरकार की खोल दी। अब ये वो टाइम था जब फ्रंटलाइन वर्कर्स को और एज्ड लोगों को वैक्सीन लग चुकी थी और सरकार ने ऐलान कर दिया कि अब वैक्सीन उन लोगों को लगेगी जो अठारह साल से ऊपर है। काफ़ी अच्छा डिसीजन था, लेकिन कई स्टेट जैसे छत्तीसगढ़, आसाम, राजस्थान, इन्होंने अपने वैक्सीनेशन सेंटर बंद कर दिए थे क्योंकि देश में वैक्सीन की शॉर्टेज हो गई थी, क्योंकि Modi ji धर्म कमा रहे थे, दूसरे देशों में वैक्सीन भेज रहे थे। वैक्सीन का सिलसिला देश में उठा तो बात आई वैक्सीन का रेट क्या होगा। पहले तो सरकार ने इस पर कोई डिसीजन ही नहीं दिया कि क्या रेट होगा क्या नहीं, जनता कंफ्यूज रही कि फ्री होगी या नहीं होगी। फिर सरकार ने ये कहा कि स्टेट्स डिसाइड करेंगी कि वैक्सीन का रेट क्या होगा। फिर सरकार ने पच्चीस परसेंट रिजर्वेशन कर दी प्राइवेट हॉस्पिटल्स के लिए और प्राइवेट हॉस्पिटल्स ने चार्ज किया सात सौ रुपये वैक्सीन का, आठ सौ रुपये, नौ सौ रुपये। अब प्राइवेट फार्मा वो तो अपने हिसाब से तय करेगी। फिर सरकार ने ये डिसीजन लिया कि स्टेट्स डायरेक्ट ही सीरम इंस्टीट्यूट से वैक्सीन खरीदेंगी। अब हुआ क्या, इतनी कंफ्यूजन पब्लिक में हो गई और इतना कंपटीशन स्टेट्स के बीच में बढ़ गया, हालात इतने खराब हो गए कि सीरम इंस्टीट्यूट के सी ई ओ आधार पूनावाला को देश छोड़कर भागना पड़ा क्योंकि उसे जान से मारने की धमकी आ रही थी। स्टेट्स में कंपटीशन हो गया कि पहले मुझे दो, पहले मुझे दो। इतना बुरा हाल देश में वैक्सीन को लेकर हो गया।
देश में इतना कुछ चल रहा था लेकिन देश की बिकाऊ मीडिया चुप थी, लेकिन सरकार की पोल खोली रीजनल मीडिया ने, लोकल जर्नलिस्ट ने। उनकी रिपोर्ट्स देखने के बाद देश की जनता ने सरकार से सवाल पूछने शुरू किए और पूछा कि डाटा कहाँ है, कितने लोग मरे, क्या ये देश में हो गया। लेकिन फिर सामने आया डाटा का स्कैम। कोरोना वायरस के कारण लोग मरे हैं छह और सरकार ने बताया एक। ये डाटा स्कैम था। इस इल्ज़ाम को भी Modi ji ने बड़े आसानी से पार्लियामेंट में इनकार कर दिया कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। लेकिन शमशान घाट में लगातार जलती चिताएं और गंगा किनारे पड़ी लोगों की लाश कहीं ना कहीं सच्चाई खुद ब खुद बयां कर रही थी। अब हो ये गया कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के प्रेसिडेंट ने और जो बड़े बड़े अधिकारी थे उन्होंने Modi ji को क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिया और उन्हें एक नाम दे दिया, वो है सुपर स्प्रेडर। क्योंकि पॉलिटिकल रैलीज देश में हुई, पॉलिटिकल गैदरिंग हुई, कुंभ मेला हुआ, मिसमैनेजमेंट देश में इतनी हुई और Modi ji को एक टैग दे दिया गया, वो था सुपर स्प्रेडर का टैग। दोस्तों उस टाइम पर वेस्ट बंगाल में इलेक्शन थे, अब उत्तर प्रदेश में है, पंजाब में इलेक्शन है। सरकार को ध्यान रखना चाहिए और पब्लिक को ये डर भी है कि कहीं वही हालात देश में फिर से ना हो जाएं। लाखों लोगों ने अपने सगे संबंधियों को खो दिया उस सेकंड वेव के कारण, और जबकि ये ओमिक्रॉन वेरिएंट पिछले वेरिएंट से दो गुना खतरनाक है, तो सरकार से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि ध्यान रखें, अपने हेल्थ केयर सिस्टम को भी स्ट्रोंगली बिल्ड करें और देश की जनता का भी ध्यान रखें। किसी भी पार्टी से पहले, धर्म से पहले देश का राष्ट्र है, देश की जनता है। इसीलिए देश की जनता अपना नेता चुनती है कि वो हमारा भला करेगा, हमारे बारे में सोचेगा। नमस्कार, आज के लिए इतना ही। जल्दी मिलूंगा अगली किसी वीडियो के साथ। तब तक चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने फैमिली के साथ, अपने दोस्तों के साथ। नमस्कार।